सो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं दयानंद वोमन ट्रेनिंग कॉलेज Dehradun के बारे में। तो बीएड की मेरिट लिस्ट इसकी आ चुकी है और ये कॉलेज है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल, जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, उससे एफिलेटेड ये गवर्नमेंट कॉलेज है, वुमेंस कॉलेज ये है। तो इसकी जो है मेन मेरिट यानी फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ चुकी है। सबसे पहले तो हम यहाँ पे जो है जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए क्या इंस्ट्रक्शंस आए वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए कॉलेज में यानी कि जो डी डब्ल्यू टी कॉलेज है उसमें 22 अगस्त से 30 सितंबर तक रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे सी यू टी पी जी द्वारा बीएड प्रवेश परीक्षा 2023 में सम्मिलित अभ्यर्थियों की एलिजिबिलिटी, प्रवेश परीक्षा मार्क्स और जो है रिजर्वेशन जो कैटेगरी सर्टिफिकेट उसके जांच के उपरांत अतिरिक्त अंकों के योग के बाद कैटेगरी सब कैटेगरी वाइज यहाँ पे जो है जिन अभ्यर्थियों का नाम लिस्ट में मेरिट लिस्ट में आया है उनको 5 और 6 सितंबर को एडमिशन लेना है। तो आज मेरिट लगी है तो कल 5 और परसों दो दिन का डेट दे रखी है एडमिशन्स लेने के लिए। मेरिट में स्थान पाने वाले अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि निर्धारित जो अवधि में प्रवेश लेने पर किसी भी परिस्थिति में प्रवेश के लिए किसी भी दावे को अमान्य माना जाएगा। ठीक है, यानी कि जो टाइम ड्यूरेशन दे रखा है इसी के दौरान आपको एडमिशन्स लेना है। मुख्य मेरिट लिस्ट के जो स्टूडेंट्स हैं वो जो एडमिशन्स लेंगे उनके द्वारा निर्धारित अवधि में प्रवेश नहीं लिए जाने पर उनका दिनांक 6 सितंबर 2023 के बाद दावा अमान्य होगा और उनके स्थान पर फर्स्ट वेटिंग लिस्ट जो कि 8 और 9 सितंबर को जो है फर्स्ट वेटिंग लिस्ट के अनुसार दिनांक और 8 और 9 सितंबर 2023 को एडमिशन दिए जाएंगे। यानी कि फर्स्ट वेटिंग लिस्ट हमारे पास 6 सितंबर की शाम को लग जाएगी। फर्स्ट वेटिंग लिस्ट यहाँ पे ओके, यहाँ पे लिखा है डेट इन्होंने, फर्स्ट वेटिंग लिस्ट यहाँ पे जो है 8 सितंबर को यहाँ पे ये लगाएंगे कॉलेज में 11 बजे, और इसमें जो एडमिशन्स होगा उनका 8 और उसी दिन यहाँ पे एडमिशन्स भी इनके शुरू हो जाएंगे। यानी कि 8 को ही जो है यहाँ पे सुबह ये मेरिट लिस्ट लगा देंगे और उसी दिन यहाँ पे एडमिशन्स भी उसी दिन से शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अब देखिए जिनका मेरिट लिस्ट में नाम है उनको जो है अपने जितने भी उनके डॉक्यूमेंट्स हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है, जिसमें उनके मार्कशीट डॉक्यूमेंट्स आदि का वेरिफिकेशंस होगा और डॉक्यूमेंट्स के जो है समय सभी डॉक्यूमेंट्स के यहाँ पे ओरिजिनल आपको दिखाने होंगे। अपने आवेदन जो है एप्लीकेशन फॉर्म जो एडमिट कार्ड है आवेदन पत्र के साथ जो है आपका सी यू टी पी जी द्वारा बीएड प्रवेश परीक्षा 2023 का स्कोर कार्ड भी आपको साथ में ले जाना है। प्रवेश प्रवृत्ति को प्रवेश समिति को अधिकार होगा कि विशेष परिस्थिति में मेरिट लिस्ट में नाम होने पर भी प्रवेश से इनकार दें। और यहाँ पे देखिए जो फीस डिपॉजिट करनी है, यहाँ पे अकाउंट नंबर दिया है Central Bank of India Ashley Hall में जो है ये बैंक है Central Bank of India Rajpur road branch Dehradun में आपको जमा करना है। अकाउंट नंबर भी दे रखा है तथा शुल्क जमा करने की बैंक से प्राप्त रसीद जो मूल रूप से अपने प्रवेश आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना अनिवार्य है। बैंक से प्राप्त रसीद के पृष्ठ भाग पर छात्रा को अपना नाम व पिता का नाम स्पष्ट रूप से लिखना अनिवार्य है। यानी कि आपको जो है फीस डिपॉजिट करनी है, ऑफलाइन है, ऑफलाइन डिपॉजिट करनी है। अकाउंट नंबर दे रखा है, ब्रांच एसले हॉल पे है, आप एसले हॉल चौक है वहाँ सामने ही देखेंगे तो वहाँ पे सामने ही इसकी जो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच है, वहाँ पे आपको फीस डिपॉजिट करनी है। जो रसीद आप लेंगे उसके पीछे आपको अपना नाम और पिता का नाम भी यहाँ पे लिखना है। फीस कितनी है, तीन हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये जो है फीस रुपये यहाँ पे है। ठीक है, इतना आप देखिए। अब इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको जो है यहाँ पे ले जाने होंगे, तो डेट ऑफ बर्थ के लिए हाई स्कूल और आ, जो है ये सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी ओरिजिनल तो आपको ले जाना है, साथ ही इनकी एक सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी बना के भी आपको सेट बना के भी जाना है। आ, जो है करेक्टर सर्टिफिकेट आपको नवीनतम नए लेटेस्ट जो करेक्टर सर्टिफिकेट आपको लाना है, जहाँ से लास्ट एजुकेशन आपने करी है। और दूसरा एक दो करेक्टर सर्टिफिकेट लगते हैं, एक तो आपने जहाँ से कॉलेज से पास आउट किया और दूसरा किसी राजपत्रित अधिकारी गजिस्टेड ऑफिसर से आपको बनाना होता था, बनाना होता है सॉरी। और यहाँ पे एक पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो और महाविद्यालय के प्रवेश आवेदन पर छात्रा का वही नाम मान्य होगा जो उसके हाई स्कूल या अदर जो मार्कशीट में होंगे। ठीक है, और जो आपके वेटेज मार्क्स होगा उनका वेरिफिकेशन यहाँ पे किया जाएगा, तभी आपका वो जो वेटेज का यहाँ पे मार्क्स आपको वैलिड यहाँ पे माने जाएंगे। बाकी यहाँ पे जो है दूसरा यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र आपका होना चाहिए, उत्तराखंड का स्थायी या मूल निवास प्रमाण पत्र भी आपको ये ले जाना है। ओबीसी सर्टिफिकेट जो कि तीन वर्ष तक वैलिड हो, ये आपका रिन्यूअल होना चाहिए। सीएमओ या सीएमएस द्वारा एक मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। ठीक है, यदि कोई कैंडिडेट है वो कहीं पे रेगुलर या देखिए स्थायी सेवारत अभ्यर्थी को सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदत्त अवकाश की तो एनओसी उनको वहाँ पे ले जानी होंगी, यानी कोई अगर कहीं पे ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं तो उनको एनओसी वहाँ पे दिखानी होगी। किसी अन्य यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको उन यूनिवर्सिटी का माइग्रेशन सर्टिफिकेट ओरिजिनल रूप में यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन फॉर्म के साथ संलग्न करना अनिवार्य होगा, अन्यथा की स्थिति में परीक्षार्थी का परीक्षा एग्जामिनेशन फॉर्म जो है तो यहाँ पे आपको माइग्रेशन भी ओरिजिनल जो है आपको यहाँ पे लगाना ज़रूरी है। ठीक है, तो अब तो ये था कुछ इंस्ट्रक्शंस। अब मेरिट लिस्ट हम यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले साइंस की हम बात कर लेते हैं। साइंस में जनरल की मेरिट हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं जनरल कैटेगरी में अगर आप देखें सो जनरल की यहाँ पे जो कट ऑफ गई है वो आपकी एक सौ नौ, एक सौ नब्बे यहाँ पे कट ऑफ रही है जनरल कैटेगरी की, ठीक है। ये वेटेज मार्क्स यहाँ पे मिले हैं, तो 190 यहाँ पे कट ऑफ जो है साइंस में यहाँ पे रही है। उसके बाद ओबीसी की देखो साइंस में कितनी गई है, तो ओबीसी की जो साइंस में गई है, ठीक है, तो ओबीसी की देख लेते हैं हम। ओबीसी की जो साइंस वर्ग में जो कट ऑफ गई है वो गई है यहाँ पे 136, यहाँ पे कट ऑफ यहाँ पे गई है, ठीक है, ओबीसी की गई है 136। और उसके बाद एससी कैटेगरी की देख लेते हैं साइंस में कितनी गई है, तो एससी कैटेगरी की एक सौ अट्ठावन यहाँ पे गई है। एससी कैटेगरी की साइंस वर्ग में कितनी गई है, एक सौ अट्ठावन जो है यहाँ पे कट ऑफ रही है। और उसके बाद एसटी का देखें तो एसटी की 95 यहाँ पे कट ऑफ रही है, ठीक है। तो ये तो हमने देखा किसकी, साइंस वर्ग की। अब आर्ट्स का भी देख लेते हैं। तो आर्ट्स में जो जनरल वर्ग में हम देख रहे हैं, जनरल वर्ग में यहाँ पे आर्ट्स की गई है 174, ठीक है। जनरल कैटेगरी की आर्ट्स में जो है 174 यहाँ पे कट ऑफ गई है। उसके बाद और कैटेगरी का भी देख लेते हैं। तो ये आपका जो है नोटिस बोर्ड में कॉलेज में ये लगा हुआ है, ऑनलाइन आपको नहीं मिलेगा। तो जिन स्टूडेंट्स ने फॉर्म फिल किया है वो मेरिट लिस्ट यहाँ पे मैं प्रॉपर आपको बता रहा हूँ, तो अपना नाम यहाँ पे देख लेना। ओबीसी की 136 यहाँ पे कट ऑफ रही है आर्ट्स में, ठीक है। और एससी का देख लेते हैं आर्ट्स में, तो एससी की देखिए 86 यहाँ पे कट ऑफ गई हुई है। एससी की कितनी गई है, 86 यहाँ पे कट ऑफ जो है गई हुई है। और एसटी का भी हम देख लेते हैं। एसटी का देखिए, एसटी का 122 यहाँ पे कट ऑफ रही है, ठीक है। तो ये मैंने आपको प्रॉपर बता दिया सभी कैटेगरी का, आ, साइंस वर्ग में भी और आर्ट्स वर्ग में भी। तो अब जिन कैंडिडेट का नाम इस मेरिट लिस्ट में है, ऑफलाइन मैंने बता दिया, एडमिशन्स करवाना है कल और परसों छः और पाँच और छः सितंबर की डेट। तो आपको पहले फ़ीस डिपॉजिट करने जाना है। जो फीस दी है 3000 जो है आपको, देखिए तीन हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये। और जो डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें आपको सबसे पहले ध्यान देना है, एक तो आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट हो गया और एक करेक्टर सर्टिफिकेट, जिसमें आपको थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको जो है कलेक्ट करके जितना जल्दी हो सकता है कल आप अपना एडमिशन्स करवा लीजिएगा।